आपको अपॉर्चुनिटी मिलती है कि मुझे कैसे जो है वो एक बेटर लाइफ अपनी सेकंड, अ, स्टेज पे कैसे गुजारनी है। स्टेज 1 है unmarried लाइफ, स्टेज 2 है इज अ मैरिड लाइफ। अगर आपको मेरी ये छोटी-छोटी वीडियो और मेरी छोटी-छोटी टिप्स आपकी ज़िंदगी में चेंज कर रही है, Life with Mansoor यूट्यूब पे जाएं, हमें सब्सक्राइब करें। Thank you. Once again, this is Mansoor Naqvi. I am the president and CEO of MD Group of the company. आज हमारी इस सीरीज़ का 20 सीरीज़ का आज हमारी 8वीं वीडियो है दोस्तों, और इस वीडियो के हवाले से मैं अपनी यंग जनरेशन को आ, जब वो एक success की सीढ़ी पे चढ़ते हैं, तो आज का जो, जो मैंने आपको बताया कि ज़िंदगी में जब आप अपनी success को आगे लेके जाते हैं तो उसके लिए कितना इम्पोर्टेंट है कि आपको हर एंगल पे अपना ख्याल रखना ज़रूरी है। इसमें सबसे इम्पॉर्टेंट आज मेरा टॉपिक है मेरे यंग पीपल, मेरे, मेरी बहनें, मेरे दोस्त, अब आप बड़े एंजॉय करेंगे कि get marriage with early age. देखिए, इंसान की एक फितरत है, इंसान का एक, एक जर्नी है। जब मैंने अपनी एज, अ, पाकिस्तान में, अ, जैसे कि मैंने आपसे वादा किया है कि मेरी कोशिश होगी कि मैं आपको अपनी जर्नी आपसे शेयर करूं, अपने हालात आपसे शेयर करूं, तो शायद मेरे किसी दोस्त को इससे फ़ायदा पहुंचे और वो अपनी सोच को उस डायरेक्शन में वो डाल सके। तो मैंने ये डिसाइड किया कि जब मैट्रिक पास किया, इंटर किया, बीएससी किया, एमएससी किया, जाहिर बात है ये फितरी अमल है कि आपकी एज फैक्टर 25 हुए, 26 हुए, तो then we migrate to the Canada. मैंने ये क्यों महसूस किया कि कनाडा जब मैं आया, यहाँ पर अपना बिजनेस स्टैब्लिश किया, फिर मैंने ये महसूस किया कि mansoor, अगर तुम्हें मज़ीद आगे जाना है तो तुम्हें अपने माइंड को बिल्कुल क्लियर करना है, क्योंकि अगर तुमने माइंड को अपने क्लियर नहीं किया और तुम किसी भी रीज़न के तहत, देखिए इंसान एक गलती का पुतला है, कि अगर उसने कोई भी मिस्टेक यंग लाइफ में कर ली तो उसका इम्पैक्ट जो है वो आपकी रेस्ट ऑफ द लाइफ पे आपका इम्पैक्ट आएगा। बहुत से लोग कहते हैं कि हम जो है पहले पैसा कमा लें, पहले हम जो है वो किसी अच्छी पोस्ट पे लग जाएं, पहले हमें कोई जो है हमारे हमारे बहन भाइयों की शादी हो जाए, पहले हमें जो है हमारे पहले लोन्स अदा हो जाएं। बहुत सी मिथ हैं लाइफ के अंदर, लेकिन मैं समझता हूं कि सबसे बड़ा रोल जो है लाइफ के अंदर वो आप खुद हैं। कि अगर आपने कहा कि मैं उस स्टेज पे पहुंच गया हूं, मेरे हिसाब से आइडियल एज, अगेन मैं आपको, I am not the guider of the human body और और साइंस तो मैं आपसे शेयर नहीं कर रहा हूं, लेकिन मैं आपको कहूंगा the best age for the man to get married is maximum 27 to 28, 26 starting the trigger, and 28 and 29 should be the should be the reasonable age to engage with the marriage life. इसका जो सबसे बड़ा बेनिफिट है कि आपकी सोच जो है वो एक जगह पे आके एक जगह पे सेटल हो जाती है, रिगार्डलेस ऑफ आपकी सेटलमेंट कहाँ पर आकर रुक रही है। सबसे बेनिफिट जो आपकी लाइफ में, चाहे आप जॉब कर रहे हैं चाहे आप बिजनेस कर रहे हैं, आपका जब पार्टनर आपके साथ इंगेज होता है, जब आपका पार्टनर लाइफ पार्टनर से इंगेज होता है, तो आपको सबसे बड़ा जो शऊर पैदा होता है कि जिम्मेदारी का एहसास मजीद पैदा होता है। ये जिम्मेदारी वो लोग जो मुख्तलिफ रस्सियों से भाग रहे होते हैं, आप जिम्मेदारी मजीद कैरी करते हैं। आपको अपनी फैमिलीज़ को आ, का अपॉर्चुनिटी मिलती है कि वो कैसे जो है उसको एक्सपेंड करना है। आपको अपॉर्चुनिटी मिलती है कि मुझे कैसे जो है वो एक बेटर लाइफ अपनी सेकंड स्टेज पे कैसे गुजारनी है। स्टेज वन है अनमेरिड लाइफ, स्टेज टू है इज अ मैरिड लाइफ। ये जो सोच का अमल जब आपका बड़ा होता है, इसका बेनिफिट आपकी, जो मैंने अपनी लाइफ में देखा कि जब मैंने मैरिज मेरी की तो I I was twenty eight year of old और uh, मैं कनाडा में यहाँ पर आया, मुझे आए हुए सिर्फ एक साल गुजरा था। I decided to get married. और मैं यहाँ पे ये तनकीद नहीं करूँगा कि मैरिज जो है वो आ, क्या नाम है, it's it's arrange marriage और is a love marriage. That's I leave it on you people hand, that is not none of my business. But regardless of which marriage you does, right, it's arrange or love, I don't, I, that's not my suggestion to you. My suggestion to you is once you engage that relationship, right, it is going to give you a stationary phase. Now you two people are thinking about the life of the future.
और अगर किस्मत आपकी अच्छी है कि आपको अच्छा पार्टनर मिल जाए जो कि आपको सपोर्टिव हो आपके लिए, तो things will be change very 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 differently, which I am the luckiest one. I've, I found a very good partner which helped me out every single ankle stage, stage of the life. And I think that is the reason, uh, the I can work more, I can I can stay with the business more, and I can I can I, I can do lots of hard working. दोस्तों ये जो ये जो ये जो ये जो डिसीजन मेकिंग है ना कि जितना तुम अर्ली कर लोगे लाइफ इतनी बेटर हो जाएगी। दोस्तों इस लाइफ जब आप गेट मैरिज लाइफ आप कर लेते हैं, अपनी लाइफ आपकी मैरिज की बंधन में बन जाती है। दोस्तों उस मसाइल के अंदर आपको ये बात का ख्याल रखना है कि जब मैंने ये मैरिज का अमल आ गया है तो अब अब आपको सोचना है कि मुझे अपनी इस मैरिज को कैसे बेहतर चलाना है। दोस्तों इसका सबसे बड़ा शऊर अमल ये है कि आपको अपने आप को इतना संभल के चलना है कि आपके रिश्ते के अंदर कोई कोई लकीर ना पैदा हो, कोई डाउट पैदा ना हो। बहुत से लोग गलती करते हैं लाइफ में कि कभी वाइफ हस्बैंड पे डाउट करती है, कभी हस्बैंड वाइफ पे डाउट करता है। तो अगर ये डाउट लाइफ के आपके अंदर इंटरफेयर हो गए तो समझिए आपकी ज़िंदगी पूरी की पूरी बर्बाद हो गई। दोस्तों ये ट्रस्ट लेवल अगर आपके दोनों के दरमियान एक बिल्ड हो गया कि आपने कहा कि ये इसका जो एक्शन है मेरे बेनिफिट में है, इसका जो एक्शन है तेरे बेनिफिट में है, तो ये दोनों जो बेनिफिट की जो साइकिल आगे चले, आपकी गाड़ी बहुत तेजी के साथ स्पीडली आगे की तरफ चलना शुरू हो जाती है। दोस्तों मैंने लाइफ के अंदर जब मैरिज की ट्रस्ट लेवल बिल्ड किया, बिजनेस में इन हुआ, मैंने एक चीज और मैसेज दूंगा इसी लाइफ के आगे कंटिन्यूएशन के साथ साथ। मैंने एक बार डिसाइड की जो मैं अपने तमाम दोस्तों को कहता हूं, दोस्तों मैरिज जो आपने की है ना, मेरी बात को प्लीज आप गलत काउंट नहीं कीजिएगा, मैं अपना सिर्फ एक्सपीरियंस आपसे शेयर कर रहा हूं, डिसीजन आपका अपना है। आपकी लाइफ में जो काउंट है वो हर आदमी की नीड है, हर आदमी की ज़रूरत है, उसको कैसे कंप्लीट करना है, क्या करना है, that is up to you, right. But life के अंदर सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि जैसे ही आपने लाइफ पार्टनर लेकर आए तो आप लाइफ पार्टनर अपने सुकून, अपने बच्चों के सुकून, अपने घर के सुकून के लिए आप लेकर आए हैं। तो कोशिश करें कि बिजनेस को और, और लाइफ पार्टनर को दोनों अलग-अलग रखें, ताकि आप घर का एंजॉयमेंट घर में करें, बिजनेस का एंजॉयमेंट बिजनेस में करें। जैसे ही आपने ये रोड मैप तय कर लिया, जैसे ही आपने ये एक्शन इनलाइन कर लिया, जैसे ही आपने इन चीज़ों को डिवाइड कर दिया, आप बिलीव करें जब आप बिजनेस में आएंगे तो आपका फोकस पूरा बिजनेस में होगा और आपकी ग्रोथ कंटिन्यू होती चली जाएगी। दोस्तों ये ऐसी ये ऐसी मेरी लाइफ की success स्टोरी है कि जिसमें मैं पांच पॉइंट कहूंगा आपको इस, इस मेरे पॉइंट के अंदर कि पहली बात, Age, early age get married, number one condition. Number two, once you get marriage do not doubt each other. Blame नहीं करो कि ये इसका चक्कर उसके साथ है, उसका चक्कर उसके साथ है, that kill you. Number three point ये है कि बिजनेस और घर को अलग अलग रखो, do not mix together. And number four point, very critical point है कि always share a good thing in the home, never share the bad story to the home. And number fifth point है, आज की वीडियो का बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि ऑलवेज टेल द ट्रुथ। कभी भी अपनी लाइफ के अंदर घर में जाके भड़कियां नहीं मारो कि मैं तो तुम्हारे लिए आसमान से तार तोड़े ले आऊंगा, मैं ये कर दूंगा, मैं वो कर दूंगा। जैसे ही तुमने ये जो, आ, ये जो, ये जो, ये इस किस्म का अमल स्टार्ट किया, ऐसे ही तुम्हारी जिंदगी में सिर्फ बर्बादी आएगी और कुछ नहीं आएगा। दोस्तों, अगर आपने ये पांच बातों का जिंदगी में ख्याल कर लिया तो जो मैंने लाइफ में देखा है कि लाइफ को स्टेज में आगे ले जाने के लिए ये सुकून के साथ जब बिजनेस में मैं हिट हुआ तो मैंने एक के बाद दूसरा, तीसरा, चौथा और कई बिजनेस का अंपायर खड़ा कर दिया और इनडेफिनेट रूट पे चला गया। दोस्तों, ये जो जज्बा अंदर से आता है ना सुबह उठकर, ये तमाम वो सुकून का नतीजा होता है जब आपको सुकून घर से मिलता है और उसका रिफ्लेक्शन आपके बिजनेस की तरफ होता है। जब आपको घर से कोई डाउट नहीं होता तो आपका सारा फोकस बिजनेस की तरफ होता है। दोस्तों, इस वीडियो की मदद से मैं अपनी लाइफ की जर्नी की वो एंगल आपसे शेयर कर रहा हूं कि मेरे सोचने का अंदाज क्या है और मैं क्यों मल्टीपल बिजनेस करने के काबिल हुआ और कैसे मैं आगे बढ़ा। दोस्तों, मेरी ये वीडियो को बहुत गौर से सुनिएगा और प्लीज इस वीडियो को इस एंगल से सुनिएगा कि ये मेरा व्यू है, मर्जी आपकी है, आप अपने बच्चों को, अपने बड़ों को अपने कैसे गाइड कर सकते हैं, ऑप्शन आपका है। हमारी वीडियो को ज्यादा शेयर करें। Once again thank you, this mansoor naqvi.